यदि आप व्रत के समय कुछ बहुत हल्का फुल्का सा फलाहार चाहते हैं या बहुत कम तेल का फलाहार हो तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर से देखिएगा और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पर्सनली ये फलाहार मुझे बहुत पसंद है। जब भी मैं व्रत करती हूँ इसे ज़रूर बनाती हूँ। बहुत ही हल्का फुल्का सा होता है। इसे यहाँ पर मैं बनाती हूँ मोरधन की खिचड़ी और उसके साथ बनाती हूँ आलू की सब्ज़ी, जो बहुत ही हल्का होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले खिचड़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने मोरधन लिया है एक कटोरी भर के, जो बारीक वाला samak rice बोलते हैं इसको और मोरधन भी बोला जाता है। तो ये आपको राशन की दुकान पर मिल जाएगा। एक कटोरी मैंने यहाँ पर मोरधन ले लिया, इसे मैंने पानी में डाल दिया है और अभी इसे हमें तीन से चार बार अच्छे से धो लेना है। अभी आपको पानी का कलर दिख रहा है कितना मटमेला सा दिख रहा है, लेकिन इसे अच्छे से तीन से चार बार धो लीजिए जिसे एकदम साफ़ हो जाए। तो बस यहाँ मोरधन एक कटोरी मैंने अच्छे से धो कर ले लिया है। अब यहाँ पर मैं इसमें डालने के लिए मैंने लौकी को बारीक बारीक काट लिया है, थोड़े से दाने ले लिए, एक आलू ले लिया और टमाटर ले लिया है, हरी मिर्ची ले लिया है। तो चलते हैं खिचड़ी बनाते हैं इसकी। तो यहाँ पर मैंने घी डाल दिया है, मैंने सिर्फ एक चम्मच घी डाला है। आप अपने अनुसार तेल या घी का उपयोग कर सकते हैं। तो घी डालने के बाद जब घी गर्म हो जाता है तो मैंने इसमें डाल दिया आधा चम्मच जीरा और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्ची को मैंने काट लिया है, तीखी वाली हरी मिर्ची है तो मैंने यहाँ पर दो मिर्ची लिया है और उसके बाद इसे भून लेना है। तो जब धीमी गैस रखिएगा, गैस तेज़ नहीं रखना। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर डालने के बाद इसे हमें थोड़ा सा हल्का सा सॉफ्ट होने देना है, उसके बाद ही हम इसमें दूसरी चीज़ें डालेंगे। तो बस टमाटर हल्के से जब सॉफ्ट हो जाए तो इसमें हमें डाल देना है। जो मैंने एक आलू लिया है छोटे साइज़ का, उसको उसे काट लिया और यहाँ पर एक मुट्ठी के करीब मैंने मूंगफली दाने ले लिए, जो रोस्ट करे हुए नहीं, कच्चे वाले दाने। तो एक मुट्ठी दा मूंगफली के दाने ले लिए और लौकी को मैंने एक टुकड़ा छोटी लौकी लेके उसे इस तरह से काट लिया है छोटे टुकड़ों में। बस लौकी बहुत ही अच्छी लगती है इसमें। यदि आप फलाहार में खाते हो तो इसे डालिए, नहीं तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। हम लोग लौकी फलाहार में खाते हैं इसलिए मैंने यहाँ पर डाला है। बस ये सब डालने के बाद अब हमने जो मोरधन को गलाया था उसे हमें इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने मोरधन का तुरंत ही यूज़ कर लिया है, गला गला कर रखा नहीं क्योंकि ये बहुत जल्दी पक जाता है, हम कुकर में बना रहे हैं इसलिए मैंने इसे तुरंत ले लिया। मोरधन डालने के बाद लगभग एक मिनट के लिए इसे थोड़ा सा हल्का सा भून लेना है, इससे खिचड़ी बहुत ही अच्छी बनती है। अब मेन इसमें मैं जो डालती हूँ वो है दही, इससे खिचड़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पर चार चम्मच, छोटे चम्मच से चार चम्मच दही ले लिया है और इसे हमें इसमें मिला देना है। तो दही जब अच्छे से मिक्स हो जाए, यदि आपको नहीं पसंद है तो दही मत डालिए, लेकिन इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब जिस कटोरी से मैंने मोरधन लिया था उसी कटोरी से मैं इसमें डालूँगी तीन कटोरी पानी, क्योंकि मैं इसे थोड़ा सा हल्का सा पतला सा बनाऊँगी, खिचड़ी जैसा बनाऊँगी, इसलिए मैं तीन कटोरी पानी डाल रही हूँ। यदि आप आपको पुलाव जैसा बनाना है तो आप इसमें दो से ढाई कटोरी ही पानी डालिएगा। तो बस यहाँ पर तीन कटोरी मैंने पानी डाल दिया है और अब हमें इसमें डाल देना है नमक। स्वाद के अनुसार मैंने इसमें डाल दिया नमक।
और चौथाई चम्मच मैंने इसमें डाल दिया लाल मिर्च पाउडर। यदि आप डालते हैं हल्का सा चटपटा पसंद है तो डाल दीजिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिए। तो मैंने बहुत थोड़ा सा इसमें डाला है लाल मिर्च पाउडर। तो बस अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब ढक्कन लगाकर हमें तेज़ गैस पर इस पर दो सीटी ले लेना। तो तेज़ गैस पर लीजिएगा क्योंकि मोरधन फटाफट से बन जाता है, इसलिए बहुत ज़्यादा गले ना, इसलिए आप सिर्फ तेज़ गैस पर दो सीटी लीजिए, धीमी गैस पर नहीं लेना। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने सीटी ले लिया और अब गैस को बंद कर दिया है। तो दो सीटी ले लिया है मैंने हाई फ्लेम पर, अब गैस को बंद कर दिया है। और जब भाप निकल जाए तो हमें सीटी निकाल कर इसे खोल कर देख, तो ये देखिए मैंने खोल दिया और बहुत ही अच्छा इसका कलर भी आया और बहुत अच्छे से ये बन गई है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी अच्छी दिख रही है और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप खाने में एक बार ज़रूर से बनाइएगा। इसके साथ आलू की सब्ज़ी स्पेशली बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर हमारी खिचड़ी रेडी है मोरधन की, और ऊपर से मैंने हरा धनिया डाल दिया है। तो यहाँ पर हमने खिचड़ी बनाकर रख लिया है और अब आप साइड में से रख देते हैं और साथ में इसके मैं खाने के लिए बनाऊँगी आलू की फलारी सब्जी। तो अब चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आलू ले लिए, उबले हुए आलू लिए मैंने, और इससे हमें हाथ से इस तरह से मसल लेना। आप चाहे तो चाकू से भी काट लीजिए, लेकिन इस तरह से मसल कर बनाने से सब्जी जो उसका ग्रेवी होती है उसमें थोड़ी थिकनेस होती है, एकदम पतली सी नहीं होती। तो यहाँ पर आलू को हमें एकदम पूरा बारीक सा नहीं मसलना है, थोड़े से इसमें बड़े टुकड़े भी रहने दीजिए। तो यहाँ पर आलू को मैंने मस, मेश मसल लिया और अब चलते हैं इसकी सब्जी बनाने के लिए। तो यहाँ पर गैस पर मैंने रख दिया कढ़ाई और इसमें डाल दिया मैंने तेल। तो मैं यहाँ पर तेल का यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह पर घी का भी यूज़ कर सकते हैं या व्रत में आप जो तेल खाते हैं उसका यूज़ कर लीजिए। तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच जीरा डाल दीजिए। तीन से चार मैंने तीखी वाली हरी मिर्च लिया क्योंकि मैं लाल मिर्च का यूज़ नहीं करूँगी। एक टुकड़ा अदरक को भी घिस कर मैंने डाल दिया। यदि आप अदरक खाते हैं तो ज़रूर डालिए और नहीं डाल खाते हो तो इसे मत डालिएगा। तो अदरक डालने के बाद बस इसमें अब हमें डाल देना है आलू। तो मैंने यहाँ पर आलू डाल दिया है और उसके बाद इसे अच्छे से मिला दीजिए। गैस को धीमा ही रखिए अभी, क्योंकि नीचे से चिपक जाएगा, इसलिए अभी गैस को हमें धीमा रखना है। तो आलू में सब चीज़ अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें डालना है हमें नमक। तो मैंने नमक यहाँ पर सेंधा नमक लिया है, स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। उसके बाद आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और इसके बाद डाला मैंने आधा चम्मच के करीब अमचूर पाउडर। बहुत ही टेस्टी लगता है तो अमचूर पाउडर इसमें डाला जिससे कि सब्जी का टेस्ट अच्छा से खट्टा मीठा तीखा सारे फ्लेवर आए। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बस सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद अब इसमें मैं डालूँगी पानी। तो आपको बहुत ज़्यादा पतला चाहिए या गाढ़ा, आप उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर लगभग एक गिलास के करीब पानी डाल दिया है। और अब हमें इसे पाँच से सात मिनट के करीब धीमी गैस पर इसमें पानी में अच्छे से उबाल आने दीजिए। सब्जी को अच्छे से उकलने देना है, बॉईल होने देना है, जिससे सब्जी की ग्रेवी थोड़ी सी अच्छे से गाढ़ी हो जाए और उसका टेक्सचर अच्छा से दिखने लगे, तब तक आप इसे पकने दीजिए। तो छः से सात मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगता। तो यहाँ पर जब सब्जी बन जाए तो उसमें मैंने हरा धनिया डाल दिया और अभी आप देख रहे हैं इसकी ग्रेवी कितनी ठीक हो गई और बहुत ही अच्छे से एक साथ एकदम मिल गई है, अलग अलग कुछ भी नहीं दिख रहा आलू और पानी। बस इसी तरह से हमें इसकी सब्जी बनाना है। तो यहाँ पर ये देखिए सब्जी बहुत ही टेस्टी दिख रही, बहुत ही अच्छी दिख रही है और मैंने इसमें ढक्कन नहीं लगाया, ऐसे ही खोल कर इसे छः से सात मिनट के करीब पका लिया तो बस अच्छे से सब्ज़ी रेडी हो गई हमारी तो अभी इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ प्लेट पर मैंने मोरधन की खिचड़ी जो बनाई थी उसे निकाल लिया और उसके साथ खाने के लिए मैंने फलारी आलू बनाया। तो ये देखिए आलू की सब्ज़ी कितनी अच्छी दिख रही, बहुत ही टेस्टी बनती है ये और स्पेशली ये इस खिचड़ी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो मेरी तो ये फेवरेट है, इसलिए जब भी मुझे व्रत करती हूँ तो मैं इस तरह से बनाकर ज़रूर खाती हूँ। बहुत ही हल्का फुल्का सा फलाहार होता है और इसके साथ ही मैंने फलारी हरी चटनी भी बनाई है। तो इसकी रेसिपी मैंने अपने चैनल पर दी हुई है फलारी चटनी की, तो आप वहाँ पर जाकर एक बार ज़रूर से चेक कीजिएगा। और ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया तो हमारा फलार बहुत ही अच्छा दिख रहा है, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये लीजिए हमारी फलारी थाली बन के रेडी है। व्रत में इसे बनाकर खाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगा और उम्मीद करती हूँ आपको मेरी फलाहारी रेसिपी पसंद आई होगी। तो यदि आप व्रत के टाइम पर कुछ हल्का फुल्का सा फलाहार चाहते हैं तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये फलाहार ज़रूर पसंद आएगा। तो ये देखिए, इसे इस तरह से मिक्स करिए खिचड़ी के साथ और खाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो फिर मिलूँगी आपसे अपनी अगली रेसिपी के साथ। Take care and bye bye.